ग्लोबल न्यूज में शाना परवीन। दलित पर हुआ हमला, पुलिस ने नहीं की कोई कार्रवाई। घर से नकदी और जेवरात भी लूट कर ले गए दबंग लोग। पीड़ितों के थाने में सुनवाई न होने के बाद पुलिस अधीक्षक की शरण ली गई। ललितपुर थाना कोतवाली के अंतर्गत ग्राम पटसेमरा निवासी एक महिला ने पुलिस अधीक्षक को प्रार्थना पत्र दिया और बताया कि 27 मई को रात सात बजे जब हम सभी अपने घर पर थे, उसी समय गांव के ही कुछ दबंग लोग अचानक घर में घुस आए और बिना बात के ही लाठी डंडों से मेरी और मेरे पति को मारने लगे और मेरे पति को जमीन पर पटक पटक कर मारा, जिससे मेरे पति के शरीर में कई जगह चोटें भी आई हैं। और उसी दिन मेरा पति स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से पचास हजार रुपये निकाल कर लाया था। उक्त लोग वह रुपये पचास हजार और घर में रखे सोने के जेवरात भी ले गए। घटना की जानकारी पुलिस को देने पर पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, इसलिए पीड़ितों ने आज पुलिस अधीक्षक ललितपुर की शरण ली और अपनी आप बीती सुनाकर कार्रवाई किए जाने की मांग की है। नसीमुद्दीन बाबा कुरैशी की रिपोर्ट।
क्या नाम तुम्हारा?
हमारा चतुर्भुज
चतुर्भुज कहाँ के निवासी हो आप?
पट से हमरा।
क्या हुआ आप क्या शिकायत लेकर यहाँ आए हो?
हम ऐसे आए साहब के मारपीट करी हमारी। हम घर बैठे थे मारो हमें खूब जम जम के तीन आदमन ने और ठाकुर ने और हमारे घर से लूट मार भी कर ले गए।
फिर आप पुलिस में गए तो क्या हुआ पुलिस में?
पुलिस ने कुछ नहीं करो उनसे पैसा ले लो आके उनको एक सौ इक्यावन की धारा लगा के उनको काट दो और हमें भी बंद कर दो तो।
और आपको भी बंद कर दिया? कौन लोग हैं वो गांव के?
गांव के हैं मुलायम सिंह मुलायम सिंह तनय राम सिंह और विक्रम सिंह तनय सुबरन सिंह और उनको एक चाचा को लड़का है मिथुन उसको हमें नाम नहीं आता।
क्या गुंडे किस्म के व्यक्ति हैं वो लोग?
हाँ। तीनों ही बहुत गुंडागिर्दी करते हैं साहब हम गरीब आदमी हैं सर।
क्या क्या ले गए घर से?
घर से ले गए पैसा भी हमारा उठा ले गए हमें तो कोई होश नहीं है तू तो। पैसा भी ले गए और एक मोबाइल भी ले गए। और।